एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का नई रेसिपी में। हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था mango burfi के लिए, तो आज की इस वीडियो में आज हम बनाने वाले हैं mango burfi. बहुत इजी तरीका इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा आम से बर्फ़ी बनाने का। बहुत ज़्यादा चीज़ें हम इसमें यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ घर में जो सामान यूज़ होता है वही हम यूज़ करेंगे बस। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। स्टार्ट करते हैं, mango burfi बनाते हैं।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है Soni kitchens में। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको जरूर दबा लें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली वीडियोस हैं वो आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो aam ki barfi बनाने के लिए सबसे पहले हमें आम चाहिए। कोई भी आप आम ले सकते हो, बस इतना ध्यान रखें कि खट्टा ना हो, मीठा हो, बिल्कुल परफेक्ट हो, बढ़िया आम हो तो आप वो ले सकते हो। इसको काट के छील के मैंने यहाँ पे मिक्सी के जार में डाल दिया है। ये जो आम था मेरे पास ये करीब साढ़े तीन सौ ग्राम का एक आम है। आप चाहो तो कम या ज़्यादा भी कर सकते हो और जो मेज़रमेंट है वो आप सेम रख सकते हो। यहाँ पर मैं Milk powder मिक्सी के जार में ही डाल रहा हूँ साथ में ही। तो Milk powder मैंने यहाँ पर आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। आप चाहो तो एक कप भी डाल सकते हो या फिर थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हो। अगर आपके पास आम कम है, Milk powder ज़्यादा डालना चाहते हैं तो Milk powder ज़्यादा डाल सकते हैं। आम ज़्यादा है या फिर Milk powder कम है तो Milk powder कम डाल सकते हैं, आम थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं। मतलब ज़्यादा आम रहेगा तो आम का जो टेस्ट है वो भी ज़्यादा रहेगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद ये बिल्कुल रेडी है। अब एक पैन या कढ़ाई कोई भी चीज़ है जो गैस पे हम रखेंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। घी इसलिए डालते हैं क्योंकि आप सभी को पता है कि Milk powder में फ़ैट नहीं होता है या फिर होता भी है तो बहुत कम फ़ैट होता है। तो थोड़ा सा फ़ैट बढ़ जाए हमारे घी से, इसीलिए मैंने इसमें घी डाला है। और उसके बाद आम का जो पेस्ट है वो डाल दिया और ये इसी टाइम पे मैं चीनी भी इसमें डाल दूंगा। तो चीनी का पाउडर बना के डाले तो और अच्छी बात है, नहीं तो आप ऐसे भी डाल सकते हैं। तो आधा कप मैंने इसमें चीनी डाल दिया है। अब इसे हमें अच्छे तरीके से मिक्स करना है और कम से कम इसे दस, दस मिनट तक आपको इसको पकाना है। दस मिनट लगेंगे टोटल इसको पकने में और दस मिनट में ये बहुत ही परफेक्ट जैसे बर्फ़ी सेट होने वाली बन जाती है वैसे बिल्कुल पैन को छोड़ने लग जाएगी दस मिनट के बाद। तो दस मिनट तक बिल्कुल आपको इसी तरह से पकाते जाना है। लो फ्लेम पे रखना है, मीडियम भी नहीं करना। अगर मीडियम भी रख सकते हो तो रख ले, बस आप इतना ध्यान रखें कि जो कढ़ाई है उसमें चिपके ना। उसके बाद मैंने इसमें इलायची का पाउडर डाल दिया है। इलायची का पाउडर ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप मत डालें। अगर आपको आम का ही ओनली फ्लेवर चाहिए तो आप इलायची का पाउडर बिल्कुल मत डालें। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा डाल दिया है ताकि जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छे से आए और आम का जो फ्लेवर है ही है इसमें। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे थोड़ी देर तक पकाते रहेंगे। मतलब टोटल दस मिनट तक पकाना है। दस मिनट से ज़्यादा भी लग सकता है, कम भी लग सकता है। बस आप इतना ध्यान रखें कि बस जो पैन है वो बिल्कुल अच्छे से छोड़ने लग जाए। और एंड में जैसे ये देखिए बिल्कुल अच्छे से पैन छोड़ने लग गया है और इस टाइम पे ये बर्फ़ी सेट होने के लिए रेडी है। लेकिन पहले अगर आप इसको सेट करने के लिए रखें तो एक बार आप इसे चेक ज़रूर कर लें। अभी हम थोड़ा सा घी इसमें और डाल रहे हैं ताकि जो बर्फ़ी है हमारी सॉफ्ट रहे और लॉन्ग टाइम तक जो बर्फ़ी है वो ख़राब ना हो, इसीलिए मैंने इसमें आधा छोटी चम्मच घी और डाल दिया है। एंड में थोड़ा सा घी डालना होता है किसी भी बर्फ़ी जब बनाते कोई भी बर्फ़ी, तो उससे क्या होता है बर्फ़ी लॉन्ग टाइम तक ख़राब नहीं होती और बर्फ़ी का जो टेक्सचर है वो बहुत अच्छा रहता है। तो अब मैं इसको पकाते जा रहा हूँ। तो टोटली दस मिनट से बारह मिनट तक हो चुके हैं और इस टाइम पे आप देख सकते हो जो बर्फ़ी हमारी वो पैन छोड़ना स्टार्ट हो चुका है। तो जब इस तरीके से पैन छोड़ने लग जाए तो हमें क्या करना है, गैस बंद कर देना है और उससे पहले हमें क्या करना है, इसे चेक करना है कि ये बर्फ़ी सेट होने के लिए रेडी है या नहीं। ये देखिए थोड़ा सा आपने ऐसे उठाना है और इसे अपने फिंगर में ऐसे घुमा के देखना है, इसको गोली गोल गोल बनाना है, इसका छोटा सा बॉल बनाना है। अगर ये बिल्कुल बन रहा है सही से, आपके हाथ में चिपक नहीं रहा, तो इसका ये मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है सेट होने के लिए। देखिए ये बिल्कुल सेट होने के लिए रेडी है, बिल्कुल नहीं चिपक रहा हाथों में। तो अब हम क्या करेंगे, इसे सेट करने के लिए थोड़ा सा हम ठंडा करेंगे। गैस मैंने बंद कर दिया है। अब इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख दें ताकि ये बिल्कुल ठंडा हो जाए, बिल्कुल नहीं थोड़ा सा ठंडा हो जाए बस। तब तक हम क्या करेंगे, कोई भी बर्फ़ी वाली ट्रे या फिर कोई भी प्लेट या कोई भी थाली ले सकते हो या केक टिन वगैरह भी आपके पास है तो वो भी ले सकते हो। इसके थाली को मैंने बैक साइड से ग्रीस किया है ऑयल से, इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाया है ताकि जो बर्फ़ी कट करे तो वो ईजिली तरीके से निकल आए। ये देखिए अब इसके ऊपर हम बर्फ़ी को सेट करेंगे। बर्फ़ी अभी गर्म है लेकिन इतना गर्म नहीं है कि मैं इसे हाथ ना लगा सकूँ, हाथ लगा सकते हैं और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा गर्म है तो आप स्पैचुला से ऐसे थोड़ा सा सेट कर सकते हो। अच्छा, ये काम आप बर्फ़ी के ठंडे होने के बाद भी कर सकते हो, लेकिन जब बर्फ़ी पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी तो क्या होगा कि ये ऐसे जब आप इसको फैलाओगे तो इसमें बीच में क्रैकिंग बहुत ज़्यादा दिखाई देंगी, मतलब सूखी पपड़ी पपड़ी जैसे सूख जाएगी तो वो बिल्कुल शाइनिंग नहीं आएगी। तो इसीलिए थोड़ा सा जब गर्म रहे तभी आप इसको बर्फ़ी की तरह सेट कर दें। उसके बाद कटे हुए पिस्ता बादाम, ड्राई फ्रूट वगैरह जो भी आपको पसंद हो आप इसके ऊपर डाल सकते हो। मैंने कटे हुए पिस्ता बादाम डाला है। अब इसे हम सात से आठ घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप नॉर्मल टेम्परेचर पे ऐसे ही रखें। और बहुत ज़्यादा गर्मी का मौसम है तभी आप फ्रिज में थोड़ी देर के लिए रखें, वो भी दस पंद्रह मिनट के लिए। तो बर्फ़ी बिल्कुल आठ घंटे के बाद सेट हो चुकी है। अब मैंने इसको निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको कट करेंगे। ये देखिए बिल्कुल सेट है, परफेक्ट बर्फ़ी सेट हुई है। और कट करने से ही आपको पता लग रहा होगा कि जो बर्फ़ी है वो बिल्कुल सॉफ्ट, परफेक्ट और बिल्कुल जैसे हलवाई की शॉप पे बनाते हैं वैसी की वैसी बर्फ़ी है सेम। अभी मैं आपको पूरी तरह से इसको कट करके दिखाता हूँ। ये देखिए अब इसको काटने के बाद आप चाकू इस तरह से इसके नीचे मारेंगे तो ये बिल्कुल जो बर्फ़ी है वो निकल के आ जाएगा। ये देखिए तो हमारी बर्फ़ी जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप भी इसी तरीके से परफेक्ट aam ki barfi, आम का सीज़न है तो aam ki barfi इजीली तरीके से आप घर पे बना सकते हो।
अगर आप भी और कोई रेसिपी बनाना चाहते हो या और कोई रेसिपी चाहते हो तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हो, तो मैं ज़रूर अपलोड करूंगा। सो ये वीडियो दोस्तों कैसे लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.
दोस्तों वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताइए, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है उसको जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस है वो आप सभी को मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।